मेरे Kashinath entertainment YouTube channel के सभी सम्मानित श्रोतागण, सबसे पहले तो इस चैनल में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं और आभारी हैं कि आप दिन प्रतिदिन अधिक से अधिक इस चैनल को लाइक भी कर रहे हैं और सब्सक्राइब भी कर रहे हैं। अक्सर मेरी गीतें इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को सुनने को मिलती है, लेकिन कभी कभी आपसे महत्वपूर्ण सवाल पर बात करना मुझे जरूरी हो जाता है। मेरे प्यारे साथियों, मेरे शूद्र वंश के साथियों, मेरे बहुजन समाज के साथियों, मैंने आज से 8-7 दिन पहले हमें होली नहीं मनाना चाहिए, शूद्रों का होली मनाना अपनी बहन को जलाना है, कैसे बर्दाश्त करेंगे? इस वीडियो को हमने एक सप्ताह पहले डाला। मैं बधाई देता हूं कि आज 12 मार्च है और शाम का वक्त है। इस वक्त तक 52,000 से अधिक लोगों ने इसे देखा है, सुना है और 271 लोगों ने इस पर कमेंट किया है। लगभग 265 लोगों ने हमें उत्साहित किया है, हमारी बात को स्वीकार किया है। आगे हम भी नहीं होली जलाएंगे और आने वाली पीढ़ी को भी न जलाने का संदेश देंगे। लोगों ने अपने कमेंट के माध्यम से संकल्प भी लिया है, लेकिन 7 लोग वाजिब भी है। आपके पक्ष में 100% लोग कैसे होंगे? अरे जब हम बहुजन समाज की बात करते हैं तो उसमें तो 10% 15% बच ही जाते हैं, तो वो तो आपसे कमेंट करेंगे, हमसे भी कमेंट किए हैं। 3 लोगों का कमेंट हमारी समझ से महत्वपूर्ण है, जिसमें एक हमारे मित्र हैं जिन्होंने कहा है कि काशीनाथ जी पहले ये बताइए कि देवी देवता जिंदा हैं कि मर चुके हैं। अगर मर गए हैं <clears throat> तो उनके नाम के आगे स्वर्गीय क्यों नहीं लिखा जाता, और अगर जिंदा हैं तो कहाँ हैं? सबसे पहले तो उनको मैं ये बता दूं, चाहे देवी देवता हों, चाहे माता पिता हों, चाहे हम हों, चाहे आप हों, चाहे भगवान हों, गाड़ीवान गाड़ी को चलाने वाला, रथवान रथ को चलाने वाला, भगवान भग को चलाने वाला। भग मतलब सृष्टि, सृष्टि को चलाने वाले को ही भगवान कहते हैं।
आप ब्रह्मा विष्णु महेश को कहें, हम मना नहीं करते हैं, लेकिन असली भगवान तो हमारे माँ बाप हैं, सृष्टि को चलाने वाले। अगर वो नहीं होते तो हम नहीं होते, वो नहीं होते तो आप नहीं होते। और अगर आप तुलसी का रामायण ही मान लें तो उन्होंने लिखा है, बलि विक्रम बेणु दधीच गए, पारथ गए जिन भारत ठाना, बाल गए बलराम गए जिनके कखिया 10 शीस समाना, गए दुर्योधन जंग जुझे जिन 64 कोस में छत्र बिताना, धरा के प्रभाव यही तुलसी, जो फरे सो झरे, जो बरे सो बुताना। जो आया है उसको जाना है, चाहे देवी हो चाहे देवता हो, देवी देवता कुछ नहीं है, लेकिन आप 33 करोड़ मानते हैं तो मानिए, लेकिन भगवान भी 5 ही तत्व का बना है। जिस तत्व के हम हैं, जिस तत्व के आप हैं, भगवान भव मने भूमि, गौ मने गगन, व मने वायु, उसमें आ की मात्रा है अनल, और नौ मने नीर, क्षिति जल पावक गगन समीरा। 5 तत्व से ही चाहे आदमी बना है चाहे भगवान बना है। आप मानिए राम को, कृष्ण को, हम मना नहीं करते, लेकिन सूक्ष्म दृष्टि से देखें तो आपके भी असली मां बाप ही भगवान हैं, वही सृष्टि को चलाते हैं। आपका सवाल है क्यों मर गए कि जिंदा हैं? देवी देवता और भगवान सब मर गए, सब मर गए, कोई इस धरती पर आने वाला रहता नहीं है। रह गई बात कि उनके नाम के आगे स्वर्गीय क्यों नहीं लगाया जाता, वो स्वर्ग के लायक है ये नहीं है। आप स्वर्ग के लायक हैं, आपके पिता स्वर्ग के लायक हैं। जो भी आदमी बनकर के आया है गया है, वो स्वर्ग के लायक है, क्योंकि उन भगवानों से अच्छा है। ये बताइए, ब्रह्मा अपनी बेटी के साथ संभोग करता है, स्वर्ग में जाने लायक है। विष्णु और शंकर, याद कीजिए, भस्मासुर शंकर को खदेड़ लिया था। शंकर ने कहा कुछ उपाय लगाइए। विष्णु मोहिनी का रूप पकड़ लिए और भस्मासुर के पास गए। भस्मासुर कहा शादी कर लो। उन्होंने कहा सर पे हाथ रख के नाचो, शादी कर लेंगे। हाथ रखा, जल गया। और आए शंकर से विष्णु ने कहा कि हमने भस्मासुर को जला दिया, अब सामने आइए। उन्होंने कहा कैसे जला दिया जरा बताइए। यही विष्णु है कि उसने फिर मोहिनी का रूप पकड़ लिया। और यही शंकर हैं कि जब मोहिनी का रूप पकड़ लिया तो उसके साथ ये संभोग करने के लिए दौड़े। कम से कम आदमी तो ये नहीं कर सकता कि तुरंत औरत देखेगा और तुरंत संभोग करने के लिए चल देगा। बारे भगवान, दोनों भगवान, एक नारी एक चल दिया बलात्कार करने के लिए। ये तमाशा देखिए क्या लिखा है कि आखिर शंकर जी का वीर्यपात हो गया, और जो वीर्यपात हो गया तो मोहिनी रूप में जो विष्णु थे उन्होंने अपने अजूरी में रोप लिया। वाह बारे भगवान, अब इसको कहां डाला जाए, किसी जगह से डाला जाए। एक कुंवारी कन्या अंजनी तपस्या कर रही थी, दोनों गए, इतने बड़े झूठ कि पूछे कि अरे बच्ची किसकी आराधना कर रही हो? उसने कहा मैं भगवान की आराधना कर रही हूं। गुरुमुख हुई हो, गुरुमंत्र ली हो। क्या होता है गुरुमंत्र मैं नहीं जानती, हम लोग तुम्हें गुरुमंत्र देते हैं। अरे बेईमान, पढ़िए उस कथा को। दोनों उस वीर्य को लिखा गया है कि उसके कान में डाल देते हैं। इन सबों को यह भी पता नहीं है कि वीर्य को डालने की जगह कौन सी है, आंख है कि नाक है कि मुंह है कि कान है कि कुदरत ने कुछ और जगह बनाया है। कान में डाल दिए और उसी से हनुमान पैदा हो गया। इतना बड़ा एक कुंवारी कन्या के साथ बलात्कार, ये स्वर्ग में जाने लायक है? अब ये नरकीय हैं। चूंकि इतिहासकार और लिखने वाले हमारे नहीं थे, इसलिए ये स्वर्ग के लायक हैं नहीं, इसलिए इनके नाम के आगे स्वर्गीय नहीं लिखे और नरक लिख नहीं सकते थे, इसलिए कि इनको भगवान मान लिए थे। इसलिए ये भगवान मर गए हैं, कहीं नहीं है। देवी देवता 33 करोड़ सब नरक में है, और हमारे और आपके नाम के आगे स्वर्गीय लिखा जाता है, इसलिए कि इंसान अभी उन भगवानों से कुकर्म करने के मामले में अच्छा है। अब भगवान कहाँ है? नहीं है, नरक में है। सारे देवी देवता नरक में है, वो नरकीय हैं। हमारा और आपका कर्तव्य है कि अगर इस बात को ठीक से समझ रहे हो, उस समय हम पढ़े लिखे नहीं थे, वरना इनके नाम के आगे नरकीय लिखना हम लोग चाहते, लेकिन बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 26 जनवरी 1950 को संविधान दिया, लागू हुआ, तब से हमारी आपकी पढ़ाई लिखाई चालू हुई। और भगत सिंह ने कहा है कि बिना तर्क किए हुए चुपचाप किसी की बात मान लेना एक तरह की गुलामी है। हम पढ़े लिखे हैं, हम विज्ञान के विद्यार्थी हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़े हैं, बीएससी हैं, कभी सेकंड क्लास नहीं आए हैं, हम आपकी बात मान लेंगे।
हम ये जानते हैं sine square theta plus cos square theta equal to 1, चूंकि यह, चूंकि यह, इसलिए यह। कोई चरित्र नहीं था उन भगवानों के और 33 करोड़ देवताओं के पास। जिसकी लड़की देखा इनका गुप्तांग खड़ा हो गया। क्या तो यही रामायण है, ये महाभारत है। कोई किसी तरीके से आया बच्चा पैदा कर दिया, कोई किसी तरीके से आया बच्चा पैदा कर दिया। ये सब नरक में गए हैं। बेहतर हो कि इनके नाम के आगे हम शूद्रों को नरकीय भगवान लिख देना चाहिए, ये सब नरक में है। हमारे दूसरे साथी ने एक प्रश्न किया है कमेंट के माध्यम से, और उन्होंने प्रश्न किया है कि आप कथा वाचन करिए। महाराज, झूठ बोलना बंद कीजिए, समाज को तोड़ना बंद कीजिए। धर्म नहीं जानते हैं तो कृपया धर्म पर न बोलें। अगर हम धर्म न जाने तो अच्छी बात है। अगर आपका धर्म यही कहता है कि किसी शूद्र वंश के इंसान को मंदिर में प्रवेश करने के बाद बाभन जाएगा तो गंगा जल से धो करके जाएगा, क्योंकि शूद्र गया है, मंदिर अशुद्ध हो गया है, तो आपके धर्म से बेधर्म बल्कि अच्छा है। जगजीवन राम के मंदिर में चले जाने के बाद मंदिर के गंगा जल से धुलाई, अगर यही धर्म है तो भाई अधर्मी हम हैं। अगर मुर्मू जी राष्ट्रपति हैं, मंदिर में जाने के बाद पंडितों के द्वारा मंदिर की शुद्धता के लिए गंगा जल से धोया जाता है, अगर यही धर्म है आपका तो भाई अधर्मी हम हैं। अगर 14 अप्रैल 2023 नागपुर का मैदान, अंबेडकर जयंती, बहुत बड़ा मेला बहुजन समाज का, और 15 अप्रैल को भारतीय जनता पार्टी की मीटिंग नागपुर मैदान में, और जब 14 अप्रैल को मीटिंग खत्म हुई शूद्रों की, तो उसके बाद रात भर गाय के गोबर और गंगा जल से वह मैदान शुद्ध किया गया। हम आपके गाय के गोबर से भी गए गुजरे हैं। अगर यही धर्म है तो भाई अधर्मी हम हैं, स्वीकार करते हैं। अगर आपका यही धर्म है कि पूजनीय मुलायम सिंह का बेटा जो 5 बरस मुख्यमंत्री 2012 से 2017 तक रहा, ठीक है हार गया, हम हार गए, हम छोड़ देंगे मुख्यमंत्री आवास, लेकिन ऐसे महान नेता के सुपुत्र जो 5 बरस उत्तर प्रदेश को चलाया, जब जोगी जी आए तो अशुद्ध हो गया था, वह मुख्यमंत्री आवास और गंगा जल से धो करके तो माननीय जोगी जी उसमें प्रवेश किए। अगर यही धर्म है आपका तो भाई अधर्मी तो हम हैं। रह गई बात कथा वाचन की, मेरे साथी मैं कथा नहीं वांचता हूं, लेकिन 88 से वह चीज वांचता हूं जिसे भोजपुरी में बिरहा कहते हैं, और मुझे सुनने के लिए 1 लाख लोग रोज बिना बुलाए काशीनाथ के नाम पर आते हैं, बिना बुलाए आते हैं। और उसी बिरहा ने, उसी कथा वाचन ने हमें 3 बार MLC बनाया, जस भारती दिलाया। बांचता हूं कथा, जस भारती दिलाया। आज भी जोगी जिस पद पर हैं, आजादी के बाद से जिस पद पर केवल मुख्यमंत्री रहता है, माननीय samajwadiparty के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे, मंडी परिषद के चेयरमैन थे, उन्होंने इस्तीफा दिया और उस पद पर बिना एमएलए एमएलसी रहते हुए भी मंडी परिषद के चेयरमैन के पद पर हमें बैठाया। आज भी उस पद पर जोगी हैं। हमारी बिरहा ने, हमारे इस कथावाचन ने दिया। और सबसे बड़ी बात है, ठीक है एमएलए एमएलसी बहुत हो जाते हैं, लेकिन 2020 और 21 में भारत की ऑक्सफोर्ड कही जाने वाली यूनिवर्सिटी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, एमए में मैं एमए तक पढ़ा नहीं हूं, ऐसा कथा वांचता हूं, एमए तक पढ़ा नहीं हूं भाइयों, लेकिन एमए इतिहास में 2020-21 में ये प्रश्न पत्र है, हम दिखा रहे हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। ये प्रश्न पत्र है जिसमें लिखा गया है कि किन्हीं 4 प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। 60 नंबर का ये सवाल है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का प्रश्न पत्र है 2020-21 में, जिसमें से 4 प्रश्न करने हैं और एक प्रश्न 15 नंबर का है। 7वें नंबर पर यह ट्रिक लगा हुआ है जिसमें 7वें नंबर पर सवाल है कि काशीनाथ यादव के बिरहा में सीमांत समुदायों के सशक्तिकरण का गुण और उसके इतिहास की एक पड़ताल कीजिए। अभी कोई आसाराम कोर्स में नहीं आया, कथा वांचता है, जेल में है। कोई राम रहीम कोर्स में नहीं आया, और जिस पर कहते हैं कि कथा वाचन कीजिए, वह MA तक पढ़ा नहीं है और उसकी कथा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जा रही है। यही नहीं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के हम सिलेबस में भी आ गए हैं, ऐसे कथा बांचते हैं। ये यहां पर ट्रिक लगाए हुए हैं, ये सिलेबस है जिस तरीके से ज्योतिबा राव फूले, इसमें 5 लोग शामिल किए गए हैं यूनिट सेकंड में, ओम प्रकाश वाल्मीकि, मोहनदास नैमिसार्य और एक हैं पसमादा मुस्लिम, स्वर्ण कुमार लिम्बले, तुलसी राम और काशीनाथ यादव। किसी को भ्रम न हो, अंग्रेजी में लिख दिया है ए फेमस बिरहा सिंगर। अब शायद आपको भ्रम दूर हो गया होगा कि हम कथा बांचते हैं। और अगर आपका धर्म यही कहता है कि हम शूद्र हैं और असेंबली में विपक्ष के नेता पूर्व मुख्यमंत्री samajwadiparty के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी को यह सवाल करना पड़ता हो मुख्यमंत्री जी से कि बताइए हम शूद्र हैं कि नहीं, और कोई जवाब न दिया जाता हो, हम किस धर्म की बात करें? कौन धर्म कहता है कि हम मंदिर में नहीं जाएंगे? जाने तो दीजिए, जाने भी नहीं देंगे, बोलने भी नहीं देंगे, बताने भी नहीं देंगे। आखिर यह देश आजाद है, सबका समान अधिकार है। ठीक है, आपके लिए आपका धर्म अच्छा है, आप मानिए, स्वागत है, लेकिन हमारी भी जो इच्छा है उसको करने तो दीजिए। और एक मित्र ने वाजिब प्रश्न किया है, मैं सभी प्रश्नकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करता हूं, इसलिए कि हमें कुछ बातें शेष रह गई थी कहने के लिए, उन्हें तो आप दिए। हम आभारी हैं, आपका स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, और आने वाले समय में पुनः आपके कमेंट होंगे, इसका हम इंतजार भी करेंगे। और एक मित्र ने पूछा है कि जब होलिका मर गई तो आपको साक्षात दर्शन कैसे दे दिया? दे दिया भाई, उसी तरीके से दे दिया जिस तरीके से पता नहीं राम कब आए थे और 1600 शताब्दी में तुलसीदास पैदा हुए थे, और तुलसीदास ने लिखा है कि चित्रकूट की घाट पर भई संतन की भीड़ और तुलसीदास चंदन घिसे तिलक लेत रघुवीर। चित्रकूट में मेला लगा है, राम लक्ष्मण सीता जी आए हैं, तुलसी जी को दर्शन दिए हैं और तुलसी जी ने उनको टीका लगाया है। देखा कौन? तुलसीदास। लिखा कौन? तुलसीदास। एक आदमी गवाह तुलसीदास को नहीं मिला जो ये कह दे कि हमने देखा। लेकिन जिस दिन होलिका हमारे सामने आई थी, हमारे साथ 5-6 लड़के हमारे कार्यकर्ता थे, सबने उनको देखा। अगर गवाही लेना हो तो मेरे पास 4-5 गवाह होंगे, तुलसी के पास एक भी गवाह नहीं था। आई थी होलिका उसी तरीके से जिस तरीके आपके राम ने 1600 सन में आकर के तुलसी को दर्शन दिया, जिस तरीके से आप मंदिर में जाते हैं आपको दर्शन देते हैं भगवान, हमें तो कभी नहीं देते, लेकिन होलिका जी ने दर्शन दिया। उसी तरीके से आपके देवी देवता भगवान अगर मंदिर में रहते हैं तो हमारी बहन भी अपने भाई को उस दिन साक्षात दर्शन दे करके कहा कि काशीनाथ कब तक जलाओगे हमको, कब तक तुम्हारे लोग और हमारे लोग अपनी बहन को जलाते रहेंगे। साथियों, आखिर कितना बर्दाश्त किया जाएगा? बर्दाश्त करने की भी एक हद है। आप भी पढ़े लिखे हैं, हम भी पढ़े लिखे हैं, तर्क आपके भी पास है। आज 11 वर्ष से किस तरीके से खूबसूरत झूठ बोल करके देश को फंसाया जा रहा है। लगता है राम अमेरिका में थे, अब आ गए हैं अयोध्या में। पहले कण कण में थे। सिया राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरि जुग पानी। हम में तुम में खड़ग खंभ में घट घट व्यापत राम। और सब जगह से निकल करके अब अयोध्या में आ गए हैं। सबको नौकरी मिल जाएगी, भरपेट भोजन मिल जाएगा। अब 15 लाख नहीं 50 लाख खाते में चला जाएगा। अरे भाई साहब, बहुत हुआ, जिंदा रहिए और जिंदा रहने दीजिए। बहुत हम आपका आदर करते हैं। और प्रिय श्रोताओं, हमारे साथी यदि कमेंट करते हैं तो उनका आदर कीजिए, सम्मान कीजिए, क्योंकि अगर वो नहीं पूछते तो मैं अपनी भावनाओं को कैसे व्यक्त कर सकता था। सबसे पहले तो मैं उन प्रश्नकर्ताओं का सम्मान आदर करता हूं और भविष्य में आप सम्मान के साथ हमसे सवाल पूछें और मैं आदर के साथ जवाब दूं। और मेरे भाई, इस चैनल को सुनने वाले, देखने वाले, आपका बहुत आभारी हूं कि आपने मेरी बात सुना। मैं आपका प्रणाम करता हूं, आपका अभिवादन करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं और अपनी बात खत्म करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।